उत्तर प्रदेश में लखीमपुर खीरी के तिकुनिया हिंसा मामले में मंगलवार को जिला जज की कोर्ट में अहम सुनवाई हुई। जिला जज की कोर्ट में हिंसा के मुख्य आरोपी ashish mishra उर्फ मोनू के साथ में 12 अन्य पर आरोप तय होने थे, लेकिन नहीं हो सके। इस केस में अगली सुनवाई अब 24 मई को होगी। वहीं आशीष का कोर्ट पहुंचने का अंदाज चर्चा का विषय बन गया है। पुलिस हिरासत में कोर्ट लाए जाने के दौरान वह मूछों पर ताव देता हुआ नजर आया। आशीष का यह अंदाज सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। लखीमपुर खीरी के तिकुनिया में 3 अक्टूबर को उपद्रव के बाद हिंसा में 8 लोगों की मौत के मामले में जिला जज मुकेश मिश्रा की कोर्ट में मुख्य आरोपित केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय कुमार मिश्र के बेटे ashish mishra उर्फ मोनू समेत 14 आरोपितों के मुकदमे की सुनवाई हुई। दिन में करीब 12:30 बजे मोनू तथा अन्य आरोपियों को कड़ी सुरक्षा के बीच जिला जेल से कोर्ट में पेश किया गया। इस दौरान पुलिस की मौजूदगी में आशीष का मूछों पर ताव देने का अंदाज खासा चर्चा का विषय बन गया है। बता दें कि यह पूरा मामला बीते 3 अक्टूबर 2021 को लखीमपुर खीरी में हुई हिंसा से जुड़ा है, जहां किसानों ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra का विरोध करते हुए काले झंडे दिखाए थे। इसी दौरान एक गाड़ी ने किसानों को कुचल दिया था। इसमें 4 किसानों की मौत हो गई थी। इसके बाद हिंसा भड़क गई थी। आरोप है कि हिंसा के दौरान किसानों ने एक ड्राइवर समेत 4 लोगों को पीट पीट कर मार डाला था। इस मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra Teni के बेटे ashish mishra समेत 15 लोगों के खिलाफ हत्या और आपराधिक साजिश का केस दर्ज किया गया था।